एक और जहां आज समाज में दहज जैसी कुपरता का प्रचलन बढ़ा है वहीं एक युवक ने बगर दहज के परेने शुत्र में बन कर समाज के लिए मिशाल पेस किया है इसके साथ ही युवक ने दहज लोभियों को भी करारा जबाब दिया है बगर दहज के आदर्श विवा रचाने वाले युवक बगोदर के कुसमरजा निवासी टिंक कुमार है उसने विश्णोगर के गोविंद पुर्खूर निवासी कोमल कुमारी के साथ बयाह रचाया है टिंक कुमार गाव में टेंट लाइट का धंदा करता है उन्होंने बताया कि समाज में फैल रहे दहज कुपरथा के खिलाफ लोगों को जागरू करने के लिए मैंने दहज मुक्त विवा किया है उन्होंने अपने उम्र के युवाओं से भी दहज मुक्त शादी करने की अपील की है मौके पर उपस्तित समाज से भी दिनेश्वर महतों ने बताया कि टिंकु कुमार ने दहेज मुक्त शादी रचा कर समाज को एक संदेश देने का काम किया है लोगों को इस तरह के विवा को बढ़ावा देने के लिए आगे आने की ज़र्वत है ताकि दहेज जैसी कुप्रता पर काभी पाय जा सके शादिक मौके पर पंस्चायत समीती सदस्य नागेश्वर साज जगनमहतों मुकेशा प्रकास मिस्तरी महंद्र पासवान सहित यूगल जोडे के परिजन और दोनों गाउं के कई ग्रामेण उपस्ति थे बगोजर से धर्मेंद्र पाठा की रिपोर्ट